हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अभी मैंने क्लास इलेवन का जो पार्ट है बेटा, क्लास इलेवन का पार्ट मतलब ऑर्गेनिक का जो पार्ट है, उनका सारे पार्ट का एक अच्छे से पीडीएफ फॉर्मेट में बना लिया। जैसे कि मान लो आप देख पा रहे हो यहाँ जीओसी लिखा हुआ है और ये पार्ट वन है। क्या क्या टॉपिक है यहाँ जो आपको आने वाला एग्जाम नीट और जेई के लिए मेन इंपॉर्टेंट पार्ट्स है, तो उनका डिटेल्स में मैंने up to the marks discuss किया है। जैसे कि पहला टॉपिक में जीओसी पार्ट वन में मैंने डिस्कस किया है, यहाँ जो नोट्स बनाया मैंने वहाँ कार्बन के बारे में है, ऑर्गेनिक कंपाउंड को आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे उसके बारे में है, फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड में जो कार्बन होता है उसमें कार्बन का res with respect to position naming है, फिर आपको सिग्मा पाई बॉन्ड के बारे में बताया हुआ है, फिर आपको हाइब्रिडाइजेशन के बारे में बताया है, फिर आपको आपको डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन अनसेचुरेशन मतलब डीयू के बारे में बताया है, फिर आपको आईयूपीएसी नाम वो डिटेल्स में मैंने बताया। जैसे कि मैं अगर आपको नोट्स के अंदर दिखाऊं तो पहले आपको यहाँ सीक्वेंस मिलेगा, प्रॉपर सीक्वेंस मिलेगा। इस पूरा सीक्वेंस में कौन सा पार्ट पहले पढ़ना है और कौन सा पार्ट बाद में पढ़ना है, सीक्वेंस है। इस हर एक सीक्वेंस में जो टॉपिक है, यहाँ जो सीक्वेंस में टॉपिक है वो टॉपिक मैंने यहाँ से स्टार्ट किया है बोलने का। अब देख पा रहे हो यहाँ तो हर एक पार्ट, जैसे कि आप मान लो मैंने आपका डी यू के बात करूँ तो यहाँ बच्चा आपको मैंने डी यू के बारे में बताया, यहाँ देख पा रहे हो आप, यहाँ डी यू के बारे में है शुरू। तो यहाँ सारे पहले कॉन्सेप्ट है, आपको कैसे पढ़ना है, फिर आपके बाद इसके बाद फिर आपको यहाँ प्रॉब्लम दिया हुआ है, ढेर सारे प्रॉब्लम है यहाँ, यहाँ देख पा रहे हो बहुत सारे प्रॉब्लम है। फिर आपको डी यू से बहुत सारे प्रॉब्लम यहाँ मैंने दिया हुआ है, आप देख पा रहे हो यहाँ डी यू खत्म होता है, मतलब डी यू से जितना भी प्रॉब्लम आ सकता है मैंने सारे प्रॉब्लम यहाँ डिस्कस किया है। फिर आपका आ रहा है आईयूपीएसी नेमिंग। आपको आने वाला एग्जाम के लिए जो भी चैप्टर आप पढ़ेंगे तो पहले आईयूपीएसी जरूरत होता है, तो वहाँ एक बेस्ट ट्रिक से, जैसे कि ए के ट्रिक से आपको आईयूपीएसी नाम कैसे शुरू करना है पढ़ना, उसका बेस्ट ट्रिक से नोट बना हुआ है। तो ये था आपका पार्ट वन में। मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में तो सिंपल रहेगा, अगर आपको इसका पूरा पीडीएफ चाहिए तो मेरे साथ कांटेक्ट करना पड़ेगा और कॉन्टैक्ट नंबर मैं स्क्रीन में या फिर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो ये पार्ट वन था जीओसी का। अब मैं आपको दिखाता हूँ जीओसी का पार्ट टू। देखो ये आप देख पा रहे हो, ये देख पा रहे हो आप जीओसी का पार्ट टू, जिसमें हमने रिएक्शन इंटरमीडिएट के बारे में बताया, रिएक्शन इंटरमीडिएट जैसे कि मान लो कार्बोकैटायन, कार्बोएनायन, फ्री रेडिकल, फिर इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट जहां आता है आपका हाइपर कॉन्जुगेशन, रेजोनेंस, इंडक्टिव इफेक्ट वगैरह, फिर एरोमेटिसिटी के बारे में बात किया, फिर आपको बात किया इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल के बारे में, फिर न्यूक्लियोफिलिसिटी बेसिसिटी, फिर सॉल्वेंट, और लास्ट में हमने बात किया आइसोमेरिज्म के। मैं अगर आगे जाऊं तो दिखा सकता हूं आपको, जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है script behind the organic chemistry, organic reaction. तो यहाँ एक टेबल बना हुआ है, ठीक है। फिर आपको यहाँ बताया हुआ है बॉन्ड ब्रेकिंग कैसे होता है, एक तो होमोलाइसिस, एक उनके बारे में, बॉन्ड फ्यूजन होमोलाइसिस के बारे में, फिर आपको बताया मैंने हेट्रोलाइसिस के बारे में, बहुत खूबसूरत से ये नोट मैंने अपने हाथ से लिखा है, ठीक है। और ये नोट्स जो है तो इसमें आपको कुछ रिटर्न, मतलब कुछ मेरा हाथ से लिखा हुआ है और कुछ मेरा क्लासरूम का जो बच्चा है उनसे मैंने लिखा के लिया है। जैसे कि ये नोट्स एक बच्चे के लिखा हुआ है, तो आपको मैं जो बता रहा था जो कैसे डिज़ाइन किया हो इस मैंने नोट को, जैसे कि इंटरमीडिएट के बारे में बताया मैंने, कार्बोकैटायन, कार्बोकैटायन और फ्री रेडिकल, जैसे कि एक अपना स्टाइल दिया मैंने, कार्बोकैटायन के बारे में डिस्कस किया यहाँ, फिर कार्बोकैटायन के बारे में जो इंपॉर्टेंट आपको आगे पढ़ना है तो वो मैंने सारे यहाँ बात किया है। फिर आपको कार्बोएनायन, फिर आपको मैं दिखाने वाला हूँ सारे बातें, जैसे कि मान लो बच्चा आपको इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट के बारे में बात करूँ, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट, तो यहाँ परमानेंट टेम्पररी सारे बात किया मैंने, ठीक है ना। पहले इलेक्ट्रॉनिक क्या होता है वो बात किया, फिर आपको बात किया इंडक्टिव इफेक्ट। इंडक्टिव इफेक्ट सिर्फ मैंने डेफिनेशन से काम नहीं चलाया, इंडक्टिव इफेक्ट टाइप्स मैंने बात किया, उनके बारे में इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स मैंने बात किया। यहाँ आपको सीक्वेंस मिलेगा माइनस आई और प्लस आई का सीक्वेंस, फिर इनका एप्लीकेशन, इंडक्टिव इफेक्ट का एप्लीकेशन, इंडक्टिव इफेक्ट का एप्लीकेशन मिलेगा आपको। क्या मिलेगा? इंडक्टिव इफेक्ट का एप्लीकेशन पूरा डिटेल्स में, जैसे कि stability of carbocation, carbanion, free radical, फिर acidic strength of carboxylic acid, alcohol, basic strength of amine, aniline, reactivity of halo alkene, haloarene, aldehyde, ketone, सारे के सारे देख सके। मान लो आप स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट, तो ये यहाँ शुरू हो गया, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो यहाँ, आप देख पा रहे हो यहाँ सारे के सारे मैंने यहाँ डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह मैंने रेजोनेंस का अगर बात करूं आपसे, सिर्फ ये सिर्फ चल रहा है, ये सिर्फ ये जितना भी आप पेज देख पा रहे हो ये सिर्फ चल रहा है इंडक्टिव, इंडक्टिव। आप रेजोनेंस देखो तो रेजोनेंस का मैंने पहले रेजोनेंस क्या होता है वो बात किया, कब रेजोनेंस होता है, जिसकी इधर देखो आप, इधर देखो what will happen, resonance कब होता है, होने के बाद क्या होता है। फिर आपका मैंने दिखाया क्या आपको रेजोनेंस के बारे में क्या क्या याद रखना है, कौन सा कंडीशन में रेजोनेंस, कौन सा कंडीशन में रेजोनेंस होगा, ठीक है। फिर मैंने बात किया है आप कैसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। फिर आपको मैंने यहाँ ट्रिक बताया, जैसे कि आपको बीच बीच में दिखाई देगा, जब दिक्कत आता है वहाँ एक एक की बात दिखाई देगा, एक एक की बात दिखाई देगा, मतलब इस बात से आप आसानी से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना सकते हो, ठीक है। अब फिर उसके बाद आपको दिखाई देगा relative stability of resonating structure, resonating structure को आप स्टेबल कौन से ज़्यादा होगा कौन से कम होगा कैसे बोलेंगे। फिर उनके लिए सुपर ट्रिक, एक एक सुपर ट्रिक, ठीक है। तो ये खत्म हो रहा है आपका इस तरह रेजोनेंस का। फिर रेजोनेंस का एनर्जी, रेजोनेंस एनर्जी क्या होता है, ठीक है। फिर रेजोनेंस का टाइप या फिर मेसोमेरिक इफेक्ट का type, plus I minus I, plus sorry plus R minus R. फिर उनका एप्लीकेशन एक ब्रीफ डिस्कस किया मैंने, उनका क्या एप्लीकेशन, मेसोमेरिक इफेक्ट का क्या एप्लीकेशन मैंने बात किया है। और ये पूरा नोट्स सिर्फ रेजोनेंस के बारे में मैंने 50 पेज डिस्कस किया, कितना 50 पेज सिर्फ रेजोनेंस के बारे में, 50 पेज रेजोनेंस के। फिर आपको आता है इसके बाद हाइपर कॉन्जुगेशन, फिर हाइपर कॉन्जुगेशन के बारे में मैंने डिटेल्स में बात किया, ठीक है। फिर ये खत्म होते ही आपको मैंने बात किया था एरोमेटिसिटी के बारे में, तो यहाँ एरोमेटिसिटी के बारे में सुपर ट्रिक के साथ आपको मिल जाएगा। तो इस नोट्स का यही खूबसूरती है। तो अगर आपको पूरा नोट्स चाहिए जीओसी का, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर होगा, उसमें मुझे टेक्स्ट करिए, ठीक है। तो और आपको मैं और भी नोट्स अगर आपको चाहिए तो मुझे आप उस नंबर पे कॉल करो। जैसे कि इस तरह ही एक हाइड्रोकार्बन का मैं अगर दिखा दूं आपको, डिटेल्स में नहीं दिखाऊंगा, देखो हाइड्रोकार्बन का मैंने एक खूबसूरत नोट्स बना दिया, जो ये पूरा चैप्टर, ये पूरा कॉपी देख पा रहे हो मेरा, ये मेरा ही बना हुआ हाइड्रोकार्बन का नोट्स है। अगर मेरा जीओसी और हाइड्रोकार्बन दोनों आप अच्छे से कर लेते हैं, अच्छे से कर लेते हैं, तो मुझे लगता है आपको eighty percent, eighty percent organic खत्म हो जाएगा और डर तो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। 80% कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा और डर आपका 100% खत्म होगा ये नोट्स पढ़ने के बाद। जैसे कि मान लो हाइड्रोकार्बन मैंने पहले एल्केन के बारे में सारी बात बताया, सारे डिटेल्स में एल्केन के बारे में, फिर आपको मैंने यहाँ ये सारे एल्केन ही चल रहा है, एल्केन चल रहा है, फिर मैंने आपको यहाँ मैंने एल्केन के बारे में इतना पेज मैंने सिर्फ एल्केन के बारे में ही पढ़ाया है डिटेल्स में, विथ मैक्सिमम लेवल तक प्रॉब्लम। फिर मैंने एल्किन के बारे में पढ़ाया आपको, यहाँ एल्किन के बारे में लिखा। फिर आपको ख़त्म होते ही आप यहाँ आपको मिल जाएगा, इसके बाद आप देख पा रहे हो, इसके बाद आपको मिल जाएगा एल्काइन, देख लो ये देखा तो आपको ये एल्किन चल रहा है, आपको इसके बाद मिलेगा एल्काइन। फिर ये ख़त्म होते ही आपको मिल जाएगा, कोई इनकम्प्लीट नहीं है बेटा यहाँ, अबाउट एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन मेनली क्या बेंजीन। तो यहाँ इन सारे के सारे बेंजीन का प्रॉब्लम जो है थ्योरी के साथ दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर आपको इसका बेहतरीन नोट्स चाहिए जिससे पढ़ने के बाद आपको एक मन से खुश, खुशी आए, जो आप ये नोट्स बिल्कुल 100% सेटिस्फेक्शन है, तो आप मुझे टेक्स्ट करिए अगर आपको पूरा नोट्स चाहिए तो, ठीक है। तो मिलते हैं, अगर आप मुझे टेक्स्ट करेंगे तो फिर हम बात कर लेंगे। और आपको इस नोट्स के साथ साथ मैं पर्सनल कोई डाउट है तो भी मैं सॉल्व करने की वादा करता हूँ, जो आपको मैं पर्सनल डाउट भी सॉल्व कर लूँगा, ठीक है। तो आप मुझे अगर, अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप मुझे ज़रूर टेक्स्ट करें। Thank you, thank you for watching.